अब लोगों को दिखाएंगे और मेरा टेरेस गार्डेन का ओवर भीव भी आव लोगों को दिखाएंगे तो चोलिए देख लेते हैं आज क्या-क्या हर्वेस्ट होगा और पुरा ओवर भीव चोलिए देखिए फ्रेंड्स देखिए मेरा गार्डेन का ओवर भीव देख लीजिए देखिए पुरा हरा भरा है देखिए सब गुलाब का जितना फूल खिलते हैं आप पूरा सब कार्ड लेते हैं क्यूंकि इस टाइं ज्यादा फूल राखने से गुलाब ये खाराब हो जाएगा ठांडी के टाइं उतना अच्छा फ्लावरिंग नहीं देगा तो इसलिए हम पूरा सब कार्ड लेते हैं जो इस अब फ्लावर आ रहा है तो इस अब थोड़ा खिल जाएगा तो हम कार्ड लेंगे और इस अब देखिए फ्रेंट्स और दो दिन बारिस नहीं हुआ और देखिए मेरा जूट प्लांड में पानी कम हो गया तो थोड़ा ये ढल गया और ये देखिए फ्रेंट्स मेरा ज्यालंगा का प्लांड देखिए कितना अच्छा हिल्दी बहा देखिए फ्रेंट्स और ये देखिए फ्रेंट्स ये कौन है चुकचब बेड़ा है और ये देखिए मेरा ब्रेंट्स ये इस पुराना हो गया वर्षत के बाद हम इलाए प्लांट लागाएंगे पुराना प्लांड में भी ब्रिंजल होता है धेरी होता है, फिर भी मेरा नवी नया प्लांट रेडी हो गया, तो लागाएंगे, तो अब लोगों को खोलाज मांके आके पूरा खा लेता है, इसले मेरा आज भी प्रिंजल नहीं होगा यह सब देखिए फ्रेंज अब खाके छोड़ गया इस बृंजल पूरा सब खा गया तो आज बृंजल भी हर्वेस्ट नहीं होगा मेरा दो कि नग और एक के फ्रेंड्स मेरा उडा पिल का पधा देखिये किपना आच्छा ग्रोक एा तो आघचा लग रहा है पहुत आच्छा ग्रोक हिआ फिर इसका फ्लावर आ गया तो और ये दिखी फ्रेंड्स मेरा गंधरा चलेमुं ये तो हाड टाइम होते रहता है तो अभी खतम हो गया अभी एक दुगो है तो यह हम तोड़ लेंगे आज एक कीटो तोड़ लेंगे यह बड़ा हो गया ज्यादा बड़ा होने से इसका जो गंधोरास का जो सेंट है वो कम हो जाता है जो पाक जाता है तो इसलिए थोड़ा काच यह तोड़ लेना चाहिए और फ्रेंड्स देखिए यह मेरा शीम का पदा तो यह सब है और यह तो सब अब लोग चानते हैं यह मेरा आनार का पदा है आरे देखिए फ्रेंड्स मेरा कुले खाड़ा इधर देखिए यह आज हम हर्वेस्ट करेंगे यह जितना काट लिजेगा वह उतना अच्छा होता है तो यह भी हम आज कर लेंगे तो हम तो आब लोगों को बोला यह बहुत फाइदा है यह शाक खाने से आब लोग भी लागा सकता है खूब इजीली हो जाता है उतना क्यार नहीं लेना पड़ता है तो देखिए फ्रेंड्स इस टाइम बहुत अच्छा होता है और इधार सब देखिए फ्रेंड्स मेरा ड्रागन फ्रूट्स अभी देखिए यह सब रेडी हो गया और कुछ दिन बाद यह पाग जाएगा और यह सब देखिए मेरा कुंद्रू कुंद्रू अभी थोड़ा कम हो गया तो कोई बात ने फिर होगा और यह फ्रेंड्स देखिए यह मेरा वाटर स्पीनाज यह भी थोड़ा हार्वेस्ट करेंगे और के थोड़ाशा प्लस्टिक में हम दिया दिखिए कि राष्ष और है और यह दिखिए फ्रेंड्स ए मेरा वीड़ाश जिखावार कि आ है यह खाने में बहुत अच्छा लगता है और यह देखिए यह मेरा शुगर केन है अभी तो हर्विस्ट नहीं करेंगे और कुछ दिन जब देंगे और यह देखिए फ्रेंड्स यह मेरा जो माल बेरी है तो अभी यह छोटा छोटा है यह उतना अच्छा नहीं लगता है खाने में यह ठांडी के टाम बहुत अच्छा होता है और उस टाम बड़ा भी होता है और यह ज्यादा होता है और ये सब देखिए फ्रेंट्स ये हम चब ये ड्रागोन फूर्ट्स काटिंग करके लागाया आद देखिए कितना अच्छा ग्रो कर रहा देखिए फ्रेंट्स आप लोग भी ऐसा करके नारसरी चे लाईए और लागाये और किसी का ड्रागन फ्रूट्स चाहिए तो हमको बोल सकते हैं तो हम भी भेज़ दिनगी और ये देखिए फ्रेंट इस अब भेंडी का प्लांट बहुत बड़ा हो गया और ये देखिए ये जो फीग है ना ये देशी भेराइटी का फीग है तो ये हम रग दिया तो इसका ये खाने से आपका जो खून का कमी कभी नहीं होगा तो इसमें बहुत आइरोन होता है इसलिए हम ये रग दिया और ये देखिए मेरा जो क्या आमला का पेर ये देखिए कितना अच्छा हुआ देखिए फ्रेंट्स बहुत हरा भरा हो गया अच्छा लग रहा है तो देखते हैं इस बार इसका अमला होगा की नहीं और यह मेरा स्टार फ्रूट्स यह हम सीट्स लगाआए सीट्स से हुआ इस बार तो फ्लावर भी आ गया आया और फ्रूट्स भी पकड़ फीर भी गिर गिया कोई बाद नहीं पाइली बार हुआ अगला साल जोरूर होगा तो देखिए फ्रेंज हम थोड़ा थोड़ा करके सब खुछ लागाते हैं तो अच्छा लगता है और इधार देखिए जो भिंडी है ये तूर लेंगे और इधार जो जूर प्लांट ली ये भी थोड़ा आज त दोड़ेंगे साग मिल गया थोड़ा थोड़ा करके हम उठाते हैं अरे दिखिए फ्रेंड्स मेरा लेमोन ग्रास देखिए कितना अच्छा हुआ दिखिए ये भी आज थोड़ा हम हार्वेस्ट करेंगे तो एक काट लेंगे थोड़ा सा ज्यादा हम नहीं चाहिए हम चाय बनाएंगे इसमें भी धेर सारे रेशी भी बनता है ये आज थोड़ा हम चाय के लिए ले जाएंगे थोड़ा सा लिया ये मेरा दो तीन कप चाय हो जाएगा थोड़ा सा देने से भी ये हो जाता है तो फिर हम थोड़ा ज्यादा देते हैं डालते हैं कि इसका फ्लेवर हमको बहुत अच्छा लगता है और ये इसमें तो बहुत गून है एंटियों इसमें बहुत है तो ये हट टाइम आप लोग पीजिएगा तो आपका एजिंग कभी नहीं होगा और ये देखिए फ्रेंट्स ए मेरा रंगुन देखिए एक जोड़ा का प्लांट देखिए फ्रेंट्स कितना अच्छा रोकिया देखिए फिर पूरा फ्लावार इसमें भर ये हे ज़से हो गया है तो अच्छा लग रहा यह काटिंग काल्प लागा था इससे हो गया और ये मेरा फीक दीए को स्यून commerce और इससका देखिए फ्लावर आगया चोटा सा एख एधम पॉट में देखिए फ्रेंट्स और ये कार्टिं लागए या और देखिए और ये मे इतना अच्छा है beautiful color देखिए और इसका seeds से भी हो जाता है देखिए फ्रेंज इस अब जो seeds हुआ अब ज्यादा नहीं पका आज एक ही जो हुआ कि इतना अच्छा इसका भीतर पूरा लाल जैसा होता है और खाने में यह बहुत टेस्टी है और यह तो हम बोला dragon fruit में उतना क्यार नहीं लेना पड़ता है यह गड़मी में भी हो जाता है और पाने भी इसमें बहुत कम देना पड़ता है तो आच्छा लगता है यह भी आप लोग लागा सकते है छाट पर लागा सकते हैं बहुत अच्छा है और खाने में बहुत टेस्टी है और यह जो मेरा यह जो मेरा जो तूइसी बेजिल्स यह भी आज हम थोड़ा हर्विस्ट करेंगे कि देखिए इसका फ्लावर आ गया और आप लोग को तो हम बोला फ्लावर जब आ जाता है तो एक खारव हो जाता है तो जितना एक काड ली जेका उतना अच्छा ही होगा एक अटलिया और यह तो बहुत अच्छा है चाय बनाईए कोई बारगार पीजा बनाईए उसमें डाल दीजे एक खाना चाहिए यह बेजिल तुल्शी का जैसा गून है इसमें ऐसा ही गून है तो यह खाना चाहिए इस टाइम ठांडी के टा स्था आईम देके फ्रेंड्स मेरा सूएट स्फ।रू प्ली का पधा बड़ा हो गया ओरा शूइट पटेटो का मुप हो गया आए जी बंद्व देके तक सहाग हो गया फ्रूट्स का पधा देखिए बड़ा हो गया और ये मेरा स्वीट पटेटो का जागा में देखिए मेरा शोर्षो का साग हो गया आप लोग जो शोर्षो खाते है ये आलाग ताइप का है इसका शोर्षो बहुत चोटा चोटा होता है और इसका पाता बहुत बड़ा होता है थोड़ा क्यार लेने से यह एतना पता होता है भड़ा भड़ा होता है तो फीर तो हम अइसे नहीं टकीषो लगा देंगे और देखे फ्रेंड्स यह हम चोटा जाथेगा में बारगॉति लगए और देखिए कितना अच्छा हुआ देखिए तो अश्मास के लागा ये चोकल स्वार हमें बहुत प्रचा हो जाता है कि अ प्रचारी मेरा कटीग है कटीग लगाया और इस साथ हो जाता है talkinひंना नोी देखिए सब पूरा ये मेरा बहुगान मैलिया कटीग डिलेमोन हां इसाब रंगोन देखे फ्रेंड्स इधर भी लेमोन है शब काटिंगम तयर हो गया मेरा आरे सब मेरा स्ट्राबेरी का आरे देखे इसका जो रानार्थ है यहीं से यह पाकड लेगा वहीं से नया पदा हो जाएगा नया प्लांट हो जाएगा तो इसलिए हम अधर रात दिया और शबीदा देखे फ्रेंड्स हम हार जाएगा जो ड्रागोन फूट्स का काटिंग लगाया और यह मेरा लेमोन है और यह देखे यह बेंजाल है अभी छोटा है अभी हम नहीं उठाएंगे यह बहुत बड़ा बड़ा होता है तो हमको होने नहीं देता है मांकी शब खा जाता है और यह देखे मेरा चीली देखे यह चीली भी बहुत होता है और यह पग्या इसको हम तोड़ लेंगे तो अच्छा लगता है यह बहुत होता है प्रेंट्स लिखिए यह मेरा बाता भी लेमुन लिखिए लूद बड़ा हो गया आज यह तोड़ेंगे तो फिर नया फ्लावर आ जाएगा इसलिए आप यह तोड़ लेंगे हम दीके फ्रेंट्स बहुत भड़ा हो गया हम के दोड लिया हम और इधार एकटा जलिमान के पाग गया आप लेक्टें लंडोगे ब्सकाव해 तो देखे बोलत अगर बोले डिके जिए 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 चाह बोलगे हाई है है टोगो देखिये फ्रेंश ना ऑच्छा मेरा भेंडी हुआ अब लोग भी ऐसे पुर्ण भींडी का पधा मुप काटिये छोड़ जिए ऑच्छाए घ्यार कर exclusive अब फिर पूरा भेंडी हो जाएगा देखिए फ्रेंस कितना अच्छा भेंडी हुआ देखिए फ्रेंस कितना हमको भेंडी मिल रहा देखिए अब लोग पिया ऐसे राग दीजे देखिए देखिए बहुत अच्छा भेंडी जाए इंपर देखिए कितना भेंडी मिला हमको देखिए अधर देखिए फ्रेंस मेरा जो मालावार्स पीना से देखिए बहुत अच्छा हुआ एक ही टो लागाया गमला में देखिए फ्रेंस इधर एक ही टो लागाया और फिर चोटा चोटा दूल को हो गया, तो उधार एख हीट हुआ, बहुत बढ़ा हुआ और बहुत मोटा भी इगए, इसका भी आज हम पात्ता थोड़ा होटा लेंगे, तोि यह वीसाथ हम भीकन तोर लेंगे, जहां से अब काड ली जेता है उहीं से इसका नया ब्रांच आ जाएगा तो इसलिए इसा खुदाना पाता काड लेना चाहिए नहीं कि ऐसे भी खाराव हो जाता है आप लोग रेसीपी बना सकते हैं इसलिए बहुत अस्ता शाग है तोड लेंगे कि अपना चाहन को साग मिल्या बहुत हुआ पिराना पत्ता पुरा मेरा जामुन का प्लान्ट का दीक चला गया और मेरा जामुन का पेड देखे आभी कि इतना बोड़ा हो गया अगला साल तो और जामुन होगा लग रहा है जादने उन्टेंगे, बहुत हो गया पिकी फेंड्स, इप रेंजाल हो गया, एक तो रेडी हो गया, तो इसको हम आज तो रहेंगे तो हो गया, इसा चुपा चुपा पेप गया तो इसा पुरा मंगी आके खा जाता है सब चुटा चुटा है जो मेरा गेंदा का काटिंग लगाया, एक की साद धेर सरा लगाया तो अलग-अलग करके हम लागाएंगे आज यह मेरा कड़ा मंगा वदा है यह हम नार्शारी से लाया है लाख यह इसका तो इस पर फ्लावर्डिंग हो गया तो इसका कड़ा मंग नहीं हुआ कड़ा मंग बोलता है नीशे से होता है तो देखते हैं क्या होगा और यह देखिए मेरा स्ट्रॉबेरी देखिए कितना अच्छा ग्रोग करते हैं और यह देखिए फ्रेंज इसका जो निकला यह रानार कहते हैं यह पर मिट्टी मिल जाएगा तो वह हो जाएगा फिर हम बाद में उठा के अलग जाएगा लागाएंगे इसका यह हो गया यह फिर हम उठा के लागाएंगे तो ऐसा करके अब लोग भी लागा चाकते हैं और फ्रेंड्स देखिए मेरा बीटर गोड देखिए छोटा वेराइटी का है यह खाने में बहुत टेस्टी होता है इसलिए इसका सीट्स हम छोड देंगे आगला साल होने के लिए यह होता है भी बहुत और यह देखिए बहुत टेस्टी है उतना कड़वा नहीं है तो इसलिए हम सीट्स राग देंगे देखिए फ्रेंड्स यह बहुत अच्छा है जो बड़ा बड़ा होता है बहुत कड़ होता है खाने में उतना टेस्ट नहीं है इसमें बहुत टेस्ट है तो और देखिए फ्रेंड्स ए मेरा ब्लैड ब्यूटी जो चीली है यह लगाया हम छोटा प्लास्टिक में लगाया यह बड़ा पॉट में हम लगाएंगे तो इसलिए इसको छोड़ दिया हम कुछ दिन के ल इसरे देखें धेर ऑ्झृटी अरो देखिए एक चालिए देखिए बड़ा बड़ा भेंधी ह cafघो अ तो इसका देखिए फ्रेंडस और शेल्स प्लावार अंबी स्टार्ट हो जाएगा देखें ऑगस्टमा concurर यह देखिए इसका यह आगया देखिए इधर आ तो मेरा थोड़ा देरी टाइम लग रहा है क्यूंकि यह नया पदा है छूटा सा लाया अभी बहुत बड़ा हो गया और यह देखिए मेरा ब्लीडिंग हाड इस अच्छा फ्लावर है इतना अच्छा फ्लावरिंग होता है इसका भी उतना क्यार नहीं लेना पड़ता है और देखिए इसका फ्लावर का बिल्टी देखिए बहुत चुंदर है बहुत चुंदर है इसका भीतर से देखिए लाल जो होता है तो यह बहुत अच्छा लगता है तो फ्लावरिंग होता है और इधार यह मेरा पुराना शक ब्रेंजयल का पड़ा है यह भी होता है ब्रेंज आपल है हमको नाजसरी से बोला जो यह लाल वाला होगा तो फिर भी तो यह अभी तर लाल नहीं हुआ तो हम इस लिए देखे रेडी हो गया और हम प्लास्टिक में राज दिया तो यह पास दिया तो आज इसका भी हम तोड़ लेंगे एक दों पग गया इस लाल नहीं हुआ तो कोई बात नहीं यह मेरा गार्डन में है ऐसे नीचे बैक्याड गार्डन में फिर इधर भी हो गया हैं यह किसम को हो गया कोई बात नहीं बड़ा भी हुआ है एक ठो हुआ गया देखित हैं चोलेए अच्छा लग रहे ऐ और इता देखित कर रहरा है और और एक रच नहा हो कर रहा किस भी इतना वह तो बहुत खीमते हैं तो हम दोड़UM नहीं राखते हैं क्योंकि ठांडी के टाइम उतना नहीं होगा तो इसलिए हर फ्लावर जब थोड़ा सब खिलता है वह हम तोड़ लेते हैं और इधर देखिए मेरा पर्टुला का प्लान देखिए इतना अच्छा फ्लावरिंग हो रहा है हाट टाइम होते रहते हैं यह गु ऐ पीटीपुल कालर है इसका यह देखिए इसा बहुत फ्लावरा के शींट साग्या तो आधीठ्वीन दut 我 largtu काम में आता है गुलयुदा और यह देखिए देखिए इतना खिलता है इतना फूल खिलتा है इसको बहुत अच्छा लगता है। और बैर नार्शारे शेलाया अभी फ्लावरिंग स्टार्ट हनों गया,logat यमस्य अभी बैर जोड़ित बार गया तो देखे हम यह देखे फ्रेंट्स आट्ट दो से इंची का गामला में हम दिया और देखे यह बहुत बढ़ा हो गया इसका फिर पॉट चेंज करना पड़ेगा गामला चेंज करना पड़े गा और देखे आच्छा लग रहा फ्लावरीं स्टार्ट हो गया कुछ दिन बुरा भरा हुआ है ड्रागन फूर्ट 2-3-4-5-6 उदर गीतर है तो यह फिर और 2-3 दिन बाद यह फिर हमको हार्वेस्ट करना पड़ेगा तो अच्छा लगता है जब हार्वेस्ट होता है और हाब लोग भी लागाईए ड्रागन फूर्ट बहुत अच्छा पदा है और इस अधर मेरा बंट गोज़ होड में अधर बेटार फॉट में western अधर मेरा झाल्ट फॉट शुट ताई अधर लेंगे इसका भी फ्लावर हम थोड़ा तोड़ लेंगे यह बहुत बहुत फ्लावर होता है यह से हम चाय बनाएंगे इसका चाय पीना बहुत जोरूरी है यह बहुत अच्छा है हेल्थ के लिए तो यह पुजा में भी लगता है और यह बोलता है घोड में रात में राखियेगा तो यह शुभा मनता है तो इसलिए यह जोरूर राख एह भी देखिए कितना अच्छा ग्रो कर रहा है और एधार एशब देखिए मेरा जामुन का पधा एकाम का पधा है और अधर भीतर देखिए मेरा पाइनपल और पाइनपल हम काट लिया फ्यर उसका उन्या ब्रांश निकला घो भी थीक है एक आचिные आ और ये देखिए फ्रेंज ये जो साग है शुषनी साग ये बहुत अच्छा है ये हम तो बोला आप लोगों को जे ये आप लोग खाईएगा तो जिसका नीद का प्राब्लेम है वो ठीक हो जाता है ये इसका जूस थोड़ा एक चमस छुवा में खाईए वो अच्छा होगा और ऐसे भी ये शाग बना के खाईए ये बहुत अच्छा है और देखिए ये बहुत होता है ये बौशत के टाइम तो मेरा तो उतना जाएगा नहीं है जहां दां भी हम ऐसे छिड़क देते हैं और ये इतना फैल जाता है पुरा बागान भर जाएगा थोड़ा सा जाएग तो इस अब हम थोड़ा थोड़ा करके लागाते हैं और इता देखिए फ्रेंज ये जो मेरा हेलेंचा का साग है ये भी बहुत अच्छा है ये भी जिसका आखो का प्रोब्लेम है ओ भी ये शाग खाने से वो बोलता है जो ठीक हो जाएगा मतलब हार टाइम आर हार शाग आ तो और जादा इस इसमें फाइदा होता है ये शाग तो ये ये जाई दाई ये गीर के हो जाता है तो हम थोड़ा सा लागाया हम थोड़ा करके हम शाग के साथ मिला के बानाते हैं थोड़ा थोड़ा करके तो ये पूरा भर जाता है थोड़ा सा क्याल लेने से बहुत होता ह तो फिर मेरा उतना अभी जाएगा नहीं लिया थोड़ा साइट छोटा जाएगा में लागाया देखिए इतना से हो जाएगा और इदर सब दीकी फ्रेंज ये मेरा सब भीतर में रख दिया बर प्लास्टिक है तो इस अफिर अलग अलग जाएगा में लागाना पड़ेगा इ ये ब्रिंजल लगाया उस दिन ये जो लंबा वाइट कलर का जो ब्रिंजल होता है वो ही लगाया ये देखिए कितना अच्छा हुआ अभी तो किमली नहीं हुआ तो ठीक है कोई बात में और ये देखिए फ्रेंड्स ये मेरा नीम का पधा दिखिए ये आज भी हम थोड़ ये मेरा प्लांट में इसका वाटर याज हम ये स्प्रे करेंगे पेस्टिसाइड बहुत अच्छा होता है तो ये भी नीम पता थोड़ा उठाएंगे और ये जो छूटा-छूटा पता एक धर से हम तोड़ लेंगे तोड़ लेने से क्या होगा ये और अच्छा फेलेगा ये हम लोग खाते हैं ये हम लोग बेंगोली में इसका पता खुब खाते हैं तो ये खाना भी चाहिए और ये जो पता कड़ा हो गया ये हम पेस्टिसाइड बनाएंगे तो मेरा जो नीम का पेस्टिसाइड वो होगा आब लोग देखा होगा तो ये पहुत आच्छा है प् लागा यह इसरे से तोड़ लिजिय। फिर यह पुरा भर जाएगा। देखे बैस हो गया। और देखे फ्रेंड्स ए मेरा कितना अच्छा इसे लिए जो जो कारी लिप्स। दिखें यह हम 2 इंची का गामला में लागाया और इनी नॉर्मल क्यार है जो गाडेन सोयल और थोड़ा-थोड़ा बीज़बीज में हम मास्टर के लिकुई डालते हैं और कुछ नहीं डालते हैं फ्रेंट्स और दिखें कितना अच्छा ग्रो किया तो जब मन करता है तो यह ह ही हम तोल लेंगे जब भीतर भीतर हो गया हम हार जाएगा में थोड़ा थोड़ा शाग लागाते हैं तो इस अच्छा है और देखिए प्रेंस इधर हम जो स्नेक गोड लागाया एक तो हुआ बड़ा हुआ कितना बड़ा हुआ देखिए इसको हम छोड़ दिया सीट्स के लि इतना सीर्स हमको नहीं चाहिए ये दिखिए फ्रेंस इह बहुत बड़ा हो गया इसको हम तोड लेंगे पूसला के काटना पड़ेंगे देखिए फ्रेंस बहुत बड़ा हो गया ये आज हम काट लेंगे इसका तो बहुत आच्छा सब्जी होगा और इधार देखिए फ्रेंस शूप गया लागता है इसका किडा बुड़ा लाग गया तो ये भी हाज हम तोड लेंगे ये पूरा किडा लग गया देखिए फ्रेंस इधार से किडा लग गया तो ये भी हाज हम तोड लेंगे तो फ्रेंड्स देखेए आज मेरा थेरेस से यही वेजी टेवेल्स फ्रूट्स और ज्यादा ख़र के घ्रैंस आज हम हर्वेस्ट किया देखें यह देखें यह चूट लीफ्ट किया बहुत जरां वर्वेस्ट किया आज अरे देख्ये फ्रें्स व स्थान है जो हिलेंग चैनल कहते हैं व भी हर्विस्ट किया और देख्ये फ्रेंस गर्वत्ती थोड़ा सा अधर्वेस्ट किया और ये ये शोषो का शाक शोषो का शाक से ये wateriveness ज़िए कि शाल स्थेक जी खानाइ langsam क्या भी खूंनता है यह हां हर्वेस्ट किया और यह कि इतले चणरा हाश की अलिछlast heute蛇छ अब सरेते nights जो मालावर स्पीनश यह भी थोड़ा इसका पात्ता हम कार्ज लिया और ये Him questo थोड़ा साहर व हर्विस्ट क्या और ये Lemongrass, Snake Goat इधहार देखिये फेंडी vergessen करने के तो प्रेंजल थोड़ा से उठाया और देखिए मेरा कि शुगार रापेल देखिए कितना बड़ा हुआ देखिए फ्रेंज बढ़ा एक्तम पाक्या तो लाल फैराइटी बोला तो लाल नहीं हुआ कोई बात नहीं है इसे भी बहुत बड़ा हुआ और ड्रागोन फुर्ट से तो फ्रेंज यही था आज मेरा गार्डेन का सब कुस तो एक वीडियो आप लोग हो कैसा लागा जोरूर बताएएगा पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू क्या बकाई झाल कि बड़ा हुआ लुटार नहीं है क्याती साय हुआ